नमस्कार, nirman ias में आपका स्वागत है। मैं शिल्पी वर्मा आपके समक्ष दो हज़ार अठारह में जारी प्रमुख तीन global index, global hunger index, human capital index, global competitiveness report के विषय में चर्चा करूंगी। हमने अपने टॉपिक्स को तीन चरणों में विभाजित किया है। इस सीरीज़ के प्रथम चरण में आज हम ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार अठारह को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का विषय। वैश्विक भूख सूचकांक दो हज़ार अठारह संयुक्त प्रकाशन कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्थंकर हिल्फे द्वारा जारी किया गया है। इस सूचकांक का मुख्य focus forced migration and hunger है। इस सूचकांक में एक सौ उन्नीस देशों का आंकलन किया गया है, जिसमें भारत की रैंकिंग इकतीस दशमलव एक स्कोर के साथ एक सौ तीन है। भारत जहां वर्ष दो हज़ार सत्रह में सौवें पायदान पर था, वहीं दो हज़ार चौदह में पचपनवें पायदान पर रहा। बदहाल होती ऐसी स्थिति का मूल कारण कल्याणकारी योजनाओं का सही ढंग से क्रियान्वयन न किया जाना है। भारत में भूख का स्तर अत्यंत गंभीर स्थिति को दर्शाता है। एक सौ उन्नीस देशों वाले इस इंडेक्स में बेलारूस को प्रथम स्थान हासिल हुआ है, जबकि न्यूनतम रैंकिंग वाला देश मध्य अफ्रीकी गणराज्य है। भारत की रैंकिंग अपने पड़ोसी देशों से पीछे है। भारत केवल पाकिस्तान और अफगानिस्तान से बेहतर स्थिति में है। आइए अब हम शीर्ष रैंकिंग वाले देशों को देखते हैं। वहीं निम्न रैंकिंग वाले देशों की सूची ये है और ब्रिक्स एवं सार्क देशों की रैंकिंग जो इस प्रकार से है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स की शुरुआत वर्ष दो हज़ार छह में International Food Policy Research Institute ने की थी। दो हज़ार अठारह इंडेक्स इसका तेरहवां संस्करण है। यह इंडेक्स दुनिया के तमाम देशों में पोषण की स्थिति का विस्तृत ब्यौरा प्रदर्शित करता है। आइए अब हम वैश्विक परिदृश्य को जानते हैं। दुनिया भर में भूख और कुपोषण का स्तर बीस दशमलव नौ जी एच I score के साथ गंभीर श्रेणी में है। इसका स्तर वर्ष दो हज़ार के उनतीस दशमलव दो स्कोर से कम हुआ है। इस अंतराल वर्षों में भूख और कुपोषण के स्तर में कुल अट्ठाईस प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। इस स्कोर के संकेतक कुछ निम्न प्रकार से हैं, देखते हैं वो क्या हैं। अल्प पोषण की व्यापकता, आयु के अनुपात में बच्चों का कम वजन और लंबाई, लंबाई के अनुपात में बच्चों का कम वजन, बाल मृत्यु दर। वर्तमान में विश्व के लगभग एक सौ चौबीस मिलियन लोग तीव्र भूख से पीड़ित हैं। दुनिया में भुखमरी के उन्मूलन का लक्ष्य दो हज़ार पंद्रह था, जिसे बढ़ाकर दो हज़ार तीस कर दिया गया है। तुलनात्मक रूप से भुखमरी और कुपोषण में सुधार हुआ है, परंतु प्रश्न यह है कि क्या दो हज़ार तीस तक विश्व सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त कर सकेगा। इसके प्रमुख लक्ष्य हैं भुखमरी उन्मूलन, खाद्य सुरक्षा, पोषण स्तर में सुधार और सतत खेती को बढ़ावा देना। क्षेत्रीय स्तर पर वैश्विक भूख सूचकांक स्कोर के हिसाब से दक्षिण एशिया और अफ्रीका भुखमरी की गंभीर स्थिति में बने हुए हैं।
अब हम भारतीय परिदृश्य को जानेंगे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, खाद्य सुरक्षा कानून, मनरेगा, उपर्युक्त सरकार के द्वारा चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं के बावजूद पोषण की स्थिति दयनीय है, जहां पाँच में से कम से कम एक बच्चा कम वजन का है। उन्नीस सौ अड़तालीस में संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्यों द्वारा Universal Declaration of Human Rights को अंगीकृत किया गया है। इसके तहत हर देश के नागरिकों को भोजन प्राप्त करने का अधिकार है, जिसे देश विशेष द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के तहत हर नागरिक को जीवन का मौलिक अधिकार और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के साथ भोजन का अधिकार भी सन्निहित है। अनुच्छेद सैंतालीस भी राज्य को अपने नागरिकों के लिए पोषण के स्तर को बढ़ाने की बाध्यता का प्रावधान करता है। चलिए देखते हैं आज का प्रारंभिक प्रश्न क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में शारीरिक पोषण के साथ सामाजिक स्वास्थ्य का भी ध्यान रखा जाता है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की रैंकिंग के क्षरण का कारण कल्याणकारी योजनाओं में कमी को दर्शाता है। स्वास्थ्य का अर्थ शारीरिक, मानसिक और सामाजिक संदर्भों से होता है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? केवल एक, एक और दो, एक और तीन, केवल तीन। चलिए मुख्य परीक्षा का प्रश्न देखते हैं। भारत सरकार द्वारा कई महत्वपूर्ण कल्याणकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं, परंतु जमीनी स्तर पर योजनाओं का असफल क्रियान्वयन ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की स्थिति को स्पष्ट करता है। कारणों की पड़ताल के साथ योजनाओं के क्रियान्वयन का वैकल्पिक सुझाव भी प्रस्तुत कीजिए। इस अंक में प्रथम चरण ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार अठारह को शामिल किया गया है। अगले वीडियो में हम बाकी के बचे हुए टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे। हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपकी परीक्षा में मददगार साबित होगा। हम भविष्य में भी इसी प्रकार के टॉपिक्स लाते रहेंगे। धन्यवाद।